Hello, good evening to all of you. आप सभी का स्वागत है Bhatner IAS में। मैं हूं देवी सिंह। मैं आ, आपको कल जो है इंडियन इकोनॉमी का आपको याद होगा, जैसे कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया था सारी चीज़ें, तो आज हम पॉलिटी को थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे। जो पॉलिटी का सेक्शन है, कल हमने इंडियन इकोनॉमी के सेक्शन को एक्सप्लेन किया था, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, अगर हम बात करें तो हमारा क्वेश्चन जो है, पहला क्वेश्चन आता है, ये Set B है, और पहला क्वेश्चन यानी इक्यावन नंबर पर, तो इसे पहला ही मान लो। भारतीय संविधान के अंतर्गत धन का केंद्रीकरण किसका उल्लंघन करता है? यानी धन का केंद्रीकरण का मतलब सेंट्रलाइजेशन, जो एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ की बात हो रही है कि एक जगह संग्रहण जो है किसका केंद्रीकरण करता है। तो मैं आपको बता दूं तो सबसे पहले कि आप देखिए पच्चीस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आता है, इसमें से थर्टी फर्स्ट जो सी है ऐड किया जाता है, इसी के अंतर्गत थर्टी नाइन बी और सी। तो सी जो एक्चुअल में कहता है कि आपको जो है वेल्थ को मिनिमाइज, सेंट्रल वेल्थ के सेंट्रलाइजेशन को मिनिमाइज करना है। तो कहां है भाई ये थर्टी नाइन सी जो है directive principle of state policy यानी डीपीएसपी में। तो स्टेटमेंट जो है बी इसका सही है। अब समता का अधिकार भी जरा देखो, ये केंद्रीय मतलब जो वेल्थ का धन का जो केंद्रीकरण तो इसमें तो है नहीं है, ना ही स्वतंत्रता का अधिकार और ना ही कल्याण की अवधारणा, लेकिन ये किसका उल्लंघन करता है भाई? डीपीएसपी का उल्लंघन करता है, ठीक है। ये समझ में आया? चलो अगला भाई अगर हम देखें तो बावन क्वेश्चन नंबर है, भारत में संपत्ति के अधिकार की क्या स्थिति है? भारत में संपत्ति के अधिकार की क्या स्थिति है? तो पहले आपको मैं बता दूं, भारत में संपत्ति का अधिकार तीन सौ जो आर्टिकल थ्री हंड्रेड ए, और ये क्या है? लीगल राइट है। ये क्या है भाई? लीगल राइट है, ठीक है। तो विधिक अधिकार है, तो गुड, यह एक विधिक अधिकार है जो केवल नागरिकों को प्राप्त है। Please point to be noted this point. तो ये केवल नागरिकों को प्राप्त है। अभी देखते हैं कि ये नागरिकों को बस प्राप्त नहीं है, कैसे? आप ये बताइए कि जैसे कि हम बहुत अपने जो सर्टेन प्रोविजंस देते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में कि अगर बाहर का कोई व्यक्ति हमारे यहाँ निवेश करना चाहता है तो हम उसको संरक्षण देते हैं कि नहीं देते हैं? तो भाई अगर वो कोई निवेश करना चाह रहा है, एफडीआई लेके आ रहा है, तो हमारे यहाँ जमीन खरीदेगा कि नहीं खरीदेगा? ऑब्वियसली खरीदेगा, मतलब उसको संपत्ति का अधिकार है। तो केवल नागरिकों को नहीं, स्टेटमेंट सेकंड जो है रॉन्ग हो गया, सॉरी फर्स्ट जो इसी में जो मतलब स्टेटमेंट फर्स्ट का ही जो सेकंड सेक्ट है वो रॉन्ग हो गया, लेकिन यहाँ तक तो सही था, तो इस वजह से ये गलत हो गया। यह एक विधिक अधिकार है जो कि किसी भी व्यक्ति को प्राप्त है, तो विधिक अधिकार है, बिल्कुल लीगल राइट है भाई, और ये किसी भी व्यक्ति को प्राप्त है, बिल्कुल किसी को भी प्राप्त है, ठीक है। स्टेटमेंट बी इज राइट, लेकिन सी और डी क्यों गलत है? यह एक मूल अधिकार है। मैं आपको बता दूँ, संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार नहीं रहा। पहले सात फंडामेंटल राइट्स हुआ करते थे, लेकिन इसमें से जो है चौवालीसवें संविधान संशोधन के बाद जो संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया, तो यह मूल अधिकार नहीं है, तो यहीं से गलत हो जाता है। अब यह ना तो मूल अधिकार है और ना ही यह है विधिक अधिकार है। जी नहीं सर, ये मूल अधिकार तो नहीं है लेकिन विधिक अधिकार है, तो डी नंबर भी गलत हो जाता है। स्टेटमेंट जो बी है ये राइट है, सही है, ओके। इसके बाद 53, 26 जनवरी 1950 को भारत की वास्तविक सांविधिक जो संवैधानिक स्थिति क्या थी, हमारी जो एग्जैक्ट कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन क्या थी, यानी 26 जनवरी 1950 को जरा देखो, लोकतांत्रिक गणराज्य, बिल्कुल लोकतांत्रिक गणराज्य थे हम। इसमें से संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, दोबारा सुनना, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य बिल्कुल थे। अब इसमें से संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, आप बताइए एक प्रियम्बल में जो है आ, एक अमेंडमेंट होता है, एक ही बार होता है, उसमें तीन शब्द जोड़े जाते हैं। इसमें से क्या-क्या जोड़े जाते हैं? एक तो शब्द होता है आपका समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और इंटीग्रिटी, ठीक है। तो इसमें तीन शब्द आते हैं। तो भाई ये जो है 26 जनवरी 1950 की स्थिति जो ये आपका बोल रहा है संपूर्ण प्रभुत्व, यहां तक तो ठीक है, लेकिन ये पंथ निरपेक्ष बाद में ऐड किया जाता है, तो इस वजह से इसकी तो ये स्थिति नहीं है, तो ये रॉन्ग हो गया। अब संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक, तो देखो यहाँ पे ये समाजवादी भी बाद में, पंथ निरपेक्ष भी बाद में, तो ये भी रॉन्ग हो गया, क्योंकि ये बाद की स्थिति है, 26 जनवरी 1950 की स्थिति नहीं है। मतलब क्या है, इसमें से दो, अब देखो इसमें से तो एक ही सही होगा, तो हमारी ये पोजीशन थी, लेकिन उससे बेहतर हमारी, मतलब बेहतर क्या कि उससे ज्यादा और भी तो पोजीशन थी भाई, तो हम संपूर्ण प्रभुत्व सॉवरेन, ठीक है, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक, तो इस वजह से बी सही है, ठीक है। तो ये एक्चुअल में गलत नहीं है, लेकिन जब बात हमें तो एक ही चूज करना है, अगर मान लो ऐसा होता, ये तो इसी का बी का ही तो ए इंटरप्रिटेशन है, ए की सारी चीजें बी में तो शामिल हो गई, जरा देखो ये तो ये ए को स्वयं पे आच्छादित कर लिया, आच्छादित कर लिया कि नहीं कर लिया, बिल्कुल ये सेट सेडेट कर लिया, आच्छादित कर लिया। तो जब ये आच्छादित कर लिया तो ये ऑलरेडी ए में मिल गया, तो इस वजह से इसका जो आंसर है बी सही है। ओके चलो।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, संवैधानिक अधिकार का, सॉरी, संवैधानिक सरकार का क्या आशय है? संवैधानिक सरकार का मतलब है रूल ऑफ लॉ। अब रूल ऑफ लॉ जरा प्लीज यहाँ पे फोकस करिएगा, संवैधानिक जो आ, सरकार का आशय मतलब रूल ऑफ लॉ से है, ठीक है। तो देखते हैं कि क्या एक्चुअल में स्थिति है इसकी। तो किसी राष्ट्र की परिसंघीय संरचना वाली एक प्रतिनिधि सरकार, रूल ऑफ लॉ, परिसंघीय संरचना वाली, गलत भाई, ठीक है। कोई सरकार जिसके प्रमुख के पास नाम मात्र की शक्तियां हों, संवैधानिक सरकार, रूल ऑफ लॉ की बात हो रही है। कोई सरकार जिसके प्रमुख के पास वास्तविक शक्तियां हों, तो देखो इसमें से वास्तविक शक्तियां, जहां रूल ऑफ लॉ की बात है तो यहां पे ऐसा तो जरूरी नहीं है कि जैसे कोई भी सरकार जिसके पास नाम मात्र की शक्तियां हों, लेकिन सरकार तो राजतंत्रात्मक हो सकती है, हो सकती है कि नहीं, यहां पर भी राजतंत्रात्मक हो सकती है। अब किसी भी राष्ट्र की परिसंघीय संरचना, ठीक है, वाली एक प्रतिनिधि सरकार जरूरी तो नहीं है कि वो रूल ऑफ लॉ पे बेस्ड हो। यहां तक आपने देखा तीनों स्टेटमेंट यहां गलत है। कोई सरकार जो संविधान की सीमाओं से परिबद्ध हो, बिल्कुल रूल ऑफ लॉ क्या करता है कि इसमें मिनिमम मतलब गवर्नमेंट को लिमिटेड करता है। ये क्या करता है, उसमें से लिमिटेशंस लगाता है, सीमाओं के अंदर एक दायरा क्रिएट करता है। आप रूल ऑफ लॉ तो यही है ना कि आप सीमाओं के बाहर नहीं जाओगे। तो संवैधानिक सरकार का मतलब कि जो सरकार का जो पावर, मतलब जो यहां पे आप देखोगे तो इसमें से लिमिटेशन होगा, सीमाएं होंगी। तो कोई भी सरकार जो संविधान की सीमाओं से परिबद्ध हो, बिल्कुल, तो स्टेटमेंट जो है डी इज राइट। ओके, अगला देखो, भारत के संदर्भ में हल्बी हो कोई पद। अच्छा, ये जो एक्चुअल में है ना, ये आपका पॉलिटी का नहीं है, तो इसे हम बाद में देख लेंगे किसी दिन, या फिर जो इससे संबंधित जो मास्टर साहब हैं वो आपको पढ़ाएंगे। ओके, अगला देखो भाई, आ, भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पे विचार कीजिए। भारत रत्न और पद्म पुरस्कार भारत के संविधान के अनुच्छेद 18 ए के अंतर्गत उपाधियां हैं। गलत भी, 18 यही बात करता है कि उपाधियों को मतलब रिमूवल की बात करता है, तो स्टेटमेंट फर्स्ट उपाधियों के अंत की बात करता है, तो ये गलत हो गया। और ये उपाधि नहीं, पहली बात तो मैं ये बता दूं ये टाइटल नहीं है कोई, ठीक है, ये अवार्ड की श्रेणी में है, अवार्ड की श्रेणी में है, ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में प्रारंभ किए गए पद्म पुरस्कारों, जो पद्म पुरस्कारों को केवल एक बार निलंबित किया गया था, नहीं सर दो बार निलंबित किया गया था, ठीक है, तो स्टेटमेंट दो भी गलत है। किसी वर्ष विशेष, मतलब वर्ष विशेष में भारत रत्न पुरस्कारों की अधिकतम संख्या पांच तक सीमित है, नहीं सर तीन, तो ये भी गलत है। एक दो तीन कोई देखो है डी नंबर, तो डी नंबर इज राइट।
भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें से हिरा, जो न्यायिक हिरासत का अर्थ है, ध्यान से सुनना, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें से जो पहला स्टेटमेंट है वो है कि न्यायिक हिरासत का अर्थ है कि अभियुक्त संबंधित मजिस्ट्रेट की हिरासत में है, ठीक है, और ऐसे अभियुक्त को पुलिस स्टेशन के हवालात में रखा जाता है, ना कि जेल में। न्यायिक हिरासत का ही मतलब ही होता है जेल। मतलब, मतलब क्या कि देखो पुलिस हिरासत की आपने देखा होगा कई बार, चलो अभी रिसेंट की मैं घटना बता दूं, जैसे कि ये अभी आ, ये लखीमपुर, लखीमपुर खीरी वाला केस कांड देख ही रहे हैं आप। अगर मान लो कि जैसे मुख्य आरोपी है और मुख्य आरोपी की जो पुलिस कह रही है, अगर वो पक्ष रख रही है कि भाई आप हमें पुलिस रिमांड में दीजिए, तो ये क्या हो गई, पुलिस हिरासत हो गई। मतलब आप उसे पूछताछ करोगे और हवालात में रखोगे, पूछताछ करोगे और उसे हवालात में रखोगे। बेल, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है कि न्यायिक हिरासत का मतलब है कि अभियुक्त संबंधित मजिस्ट्रेट की, ये तो एकदम सिंपल सा है, संबंधित मजिस्ट्रेट की हिरासत में जो है ये कांतिलाल केस में ये वो हुआ था, तो ऐसे अभियुक्त को पुलिस स्टेशन के हवालात में रखा, ये नहीं है कांतिलाल केस, दूसरा बताऊंगा, दूसरे में है, तो पुलिस स्टेशन के हवालात में रखा जाता है, ना कि जेल में। तो स्टेटमेंट फर्स्ट गलत हो जाता है भाई, जेल में रखा जाता है न्यायिक हिरासत में। न्यायिक हिरासत, हिरासत के दौरान मामले के प्रभारी पुलिस अधिकारी न्यायालय की अनुमति के बिना संदिग्ध व्यक्ति से पूछताछ नहीं कर सकते हैं। दोबारा सुनना, न्यायिक हिरासत के दौरान मामले के प्रभारी जो पुलिस अधिकारी हैं, न्यायालय की अनुमति के बिना संदिग्ध व्यक्तियों से पूछताछ नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें से ये भी गलत हो गया, तो इसका जो आंसर है वो डी है। ओके, इसमें से आप देखो तिरसठ नंबर, अब तिरसठ नंबर में से एक मिनट, सॉरी, आप एक चीज इसमें से जरा देखो, इसमें से डी नहीं होगा। क्यों डी नहीं होगा मैं बताता हूं। न्यायिक हिरासत के दौरान मामले के प्रभारी, देखो एरर हो जाता है, ठीक है, अब जो है न्यायिक हिरासत के दौरान मामले के प्रभारी पुलिस अधिकारी, न्यायालय की न्यायिक हिरासत की बात हो रही है, इस वजह से ध्यान से सुनना। तो न्यायिक हिरासत में मान लो आपने कोर्ट में उसे प्रोड्यूस कर दिया है, तो जब उसको न्यायिक हिरासत दी गई है, मतलब आ, उसे जेल भेज दिया गया है, चौदह दिन की न्यायिक हिरासत की हिरासत में या जितने भी दिन की रखी गई है, तो आप जो मजिस्ट्रेट से क्या करोगे, उससे अनुमति लोगे और फिर पूछताछ कर सकोगे। तो जो स्टेटमेंट सेकंड है वो राइट है, स्टेटमेंट सेकंड है वो राइट है, ठीक है।
चलो तिरसठ नंबर देखो, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जब एक कैदी पर्याप्त आधार प्रस्तुत करता है तो ऐसे कैदी को पैरोल नहीं मान, आ, मतलब मना नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वो उसके अधिकार का मामला बन जाता है। नहीं भाई, ये अधिकार का मामला नहीं बन जाता है। अगर आपका गुड कंडक्ट के बेसिस पे, अच्छे आचरण के बेसिस पे आपको पैरोल दी जाती है, आपको पैरोल दी जाती है, तो स्टेटमेंट फर्स्ट is wrong. अब कैदी की पैरोल पर छोड़ने के लिए राज्य सरकारों के अपने नियम हैं, बिल्कुल, तो तिरसठ का जो है बी, राइट। चौसठ देखो, राष्ट्रीय स्तर पर जो है अधिसूचित अनुसूचित जनजाति अन्य पारंपरिक वन निवासी वन अधिकारी अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 के प्रभावी कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने के लिए कौन सा मंत्रालय केंद्रक अभिकरण यानी नोडल एजेंसी है? तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर, देखो कोई है, पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन, पंचायती राज, ग्रामीण विकास, जनजातीय कार्य मंत्रालय, D number, ministry of tribal affair, okay. पैंसठ नंबर, कानून को लागू करने के मामले में कोई विधान जो किसी कार्यपालक अथवा प्रशासनिक प्राधिकारी को अनिर्देशित करता है और अनियंत्रित विवेकाधिकार देता है, तो भारत के संविधान के अनुच्छेदों में से किसका उल्लंघन करता है? रूल ऑफ लॉ चौदह, यानी कानून को लागू करने के मामले में, ध्यान से सुनना यहाँ पे, तो कानून को लागू करने के मामले में, ठीक है, तो इसमें से कोई विधान जो किसी कार्यपालक या प्रशासनिक प्राधिकारी को अनिर्देशित या अनियंत्रित विवेकाधिकार देता है, यानी रूल ऑफ लॉ आर्टिकल 14, तो भारत के संविधान के अनुच्छेदों में से किसका उल्लंघन करता है भाई? चौदह का, ठीक है। सभी के लिए यहाँ इक्वल ट्रीटमेंट की बात करी गई है, समता का व्यवहार की बात करी गई है, तो अगर ऐसा होता है तो वो किसका आ, ये जो है प्रॉपरली चौदह का उल्लंघन होगा, ठीक है। तो आपने ये देख लिया। नंबर छाछठ देखो, भारतीय राज्य व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सी अनिवार्य विशेषता है जो यह बात को दर्शाती है कि उसका स्वरूप संघीय है? क्या कौन सी? तो न्यायालय की स्वतंत्रता सुरक्षित है। पहले ध्यान से सुनिए, एक बार क्वेश्चन और पढ़ना चाहिए। भारतीय राज्य व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सी अनिवार्य विशेषता है जो यह दर्शाती है कि उसका स्वरूप संघीय है? न्यायालय की स्वतंत्रता सुरक्षित है, न्यायालय की स्वतंत्रता सुरक्षित है, ठीक है। स्टेटमेंट, संघ की कार्यपालिका जो है विधायिका में संगठक इकाइयों के निर्वाचित जो प्रतिनिधि होते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल में क्षेत्रीय पार्टियों के निर्वाचित प्रतिनिधि हो सकते हैं। मूल अधिकार जो है न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय हैं। तो इसमें से आपको ये देखना है कि जो भारतीय राज व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सी अनिवार्य विशेषता है। ये किस चीज को अनिवार्य विशेषता क्या है कि अगर मान लो कि ऐसा होता है कि स्टेट और मान लो सेंट्रल जो, जो संघीय स्वरूप है एक्चुअल में सातवीं अनुसूची के अंतर्गत मान लो स्टेट और जो सेंट्रल है, केंद्र है, इसके बीच किसी प्रकार का क्या होता है, कोई लड़ाई झगड़ा होता है, तो फाइनली हम कहाँ जाते हैं, न्यायालय जाते हैं और वही चीजों को इंटरप्रिटेट करता है, इंटरप्रिटेशन करता है। तो न्यायालय की स्वतंत्रता सुरक्षित है। तो जो राज्य व्यवस्था की मतलब भारतीय राज्य व्यवस्था की यही अनिवार्य विशेषता है। इसके साथ साथ बात करें हम सिक्सटी सेवन, तो देखो सिक्सटी सेवन जो है क्वेश्चन नंबर, सॉरी हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शब्द का सर्वोत्तम तौर से परिभाषित करता है। मैंने इसको कई बार इस क्वेश्चन को अपने जो क्लासेस में इकोनॉमी भी पढ़ाता हूं तो एक रेफरेंस देके बताता हूं। तो इसमें से जरा राज्य की परिभाषा, मतलब राज्य, राज्य का मतलब यहां देश से है, तो कौन सा मतलब सर्वोत्तम तौर से परिभाषित करता है। राज्य में क्या क्या होता है, सॉवरेंटी क्या होती है, दूसरी population, population, sovereignty, population, geography, और तीसरा गवर्नमेंट, गवर्नमेंट। ये चार चीजें होती हैं। तो पहले आप ये देख लो भाई, अगर इनमें से ध्यान से सुनना, नेशन कब हो जाएगा, अगर इनमें से जो है आपका यानी इंटरनल इंटीग्रिटी जुड़ जाए, मतलब इसमें से जैसे कि हम आज भी नेशन बनने की यानी एक प्रोसेस में हैं, हम नेशन नहीं हैं, क्योंकि जो हमारी एक यूनिटी है, ठीक है, हम जियोग्राफिकली यूनिफाइड हैं, लेकिन हम एज आ ऐसे कह सकते हो कि मनोवैज्ञानिकली, साइकोलॉजिकली अपने आप को यूनाइट नहीं मान रहे हैं। क्यों? अगर ऐसा होता तो नॉर्थ ईस्ट में अलग-अलग राज्यों की मांग उठती रहती है, इसी तरह सदर्न जो स्टेट हैं वो अलग राज्य की मांग करते, मतलब अलग देश, मतलब देश से कटने की मांग करते हैं। तो आप ये कह सकते हो कि जो साइकोलॉजिकली जो इंटीग्रिटी है तो वो नहीं है, हम एक प्रोसेस में हैं, राष्ट्र बनने के प्रोसेस में हैं। तो अगर इसमें से ये मनोवैज्ञानिक जो यूनिटी है ऐड हो जाए तो वो क्या कहलाएगा, वो नेशन कहलाएगा। तो ये चार चीजें ढूंढो इन चारों में से कि क्या कौन सी भाई, अगर आपको इन चार चीजों में से कोई चीज मिल जाती है तो देखो, व्यक्तियों का एक समुदाय जो बिना किसी बाह्य नियंत्रण के एक निश्चित भूभाग में स्थायी रूप से निवास करता है, जिसकी एक संगठित सरकार है, ठीक है, इसे पढ़ लिया। एक निश्चित भूभाग के राजनैतिक तौर से संगठित लोग जो स्वयं पर शासन करने, स्वयं पर शासन करने मतलब सरकार की बात हो रही है, कानून और व्यवस्था को बनाए रखने, अपने नैसर्गिक अधिकारों की रक्षा करने और अपनी जीविका के साधनों को सुरक्षित रखने का अधिकार रखते हैं। बहुत से व्यक्ति जो है एक निश्चित भूभाग में बहुत लंबे समय से अपनी संस्कृति, परंपरा और शासन व्यवस्था के साथ रहते हैं। इसमें से सर्वोत्तम ढूंढना है, एक निश्चित भूभाग में स्थायी रूप से रह रहा है समाज, जिसकी एक केंद्रीय प्राधिकारी और केंद्रीय प्राधिकारी के प्रति उत्तरदायी कार्यपालिका और स्वतंत्र न्यायपालिका है। तो इसमें अगर हम बात करते हैं तो जो ये है, इसमें से राज्य की जो सर्वोत्तम परिभाषा है, तो जरा कोशिश करो इसमें से कि मतलब सबसे बेस्ट कौन हो सकता है। व्यक्तियों का एक समूह जो बिना किसी बाह्य नियंत्रण के, मतलब ये सॉवरेंटी, ये निश्चित हो गया, निश्चित भूभाग ज्योग्राफी, स्थायी तौर से निवास करता है और एक जिसकी संगठित सरकार है। This is a statement first is right. ये चारों चीजें निकल के आ रही हैं भाई। देखो, व्यक्तियों का एक समुदाय जो बिना किसी बाह्य नियंत्रण के, सॉवरेंटी यही तो है, supreme authority in the all matter concerning in country, मतलब आप देश के जितने भी निर्णय हैं बिना किसी बाह्य दबाव के सारे निर्णय लिए जाएंगे, बिना किसी बाह्य प्रेशर के या इंटरनल प्रेशर के कोई आ, मतलब असर नहीं डाल सकता है। तो यही तो सॉवरेंटी है। तो यहाँ पे सॉवरेंटी डिसाइड हो गई, सॉवरेनिटी। निश्चित भूभाग, वही तो भाई ज्योग्राफी बोला, हमारा एक निश्चित डिसाइड भूभाग है ना कि ये हमारी लाइन, ये हमारे क्षेत्र में पड़ता है। स्थायी रूप से निवास, स्थायी रूप से निवास मतलब पॉपुलेशन, ठीक है। हम अरे पॉपुलेशन, हम अपने आप के नागरिक तभी तो बताएंगे कि भाई स्थायी रूप से हमारा निवास है, पॉपुले हम वहां के निवासी हैं। और एक संगठित सरकार, this is a statement is right, okay. तो ये ध्यान रखना। भारतीय न्यायपालिका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब इसमें से भारतीय न्यायपालिका के संदर्भ में भारत के राष्ट्रपति की पूर्वानुमति जो है, पूर्वानुमति से भारत के मुख्य न्यायमूर्ति द्वारा उच्च सॉरी उच्चतम न्यायालय से सेवानिवृत्त किसी न्यायाधीश को उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के पद पर बैठने और कार्य करने पर बुलाया जा सकता है। बिल्कुल राष्ट्रपति ऐसा कर सकते हैं। और दूसरा स्टेटमेंट है कि अगर भारत के किसी भी उच्च न्यायालय को अपने निर्णय के पुनर्विलोकन की शक्ति पास में है, जैसा कि उच्चतम न्यायालय के पास, बिल्कुल रिव्यू कर सकता है, अनुच्छेद 128। तो भारत, तो स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड दोनों राइट हैं। देखो सी इज राइट, ओके।
ये देखो उनहत्तर, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में केवल एक ही नागरिकता और एक ही अधिवास है। 69, ठीक है, एक ही नागरिकता और एक ही अधिवास है। जो व्यक्ति जन्म से नागरिक हो केवल वही राष्ट्राध्यक्ष बन सकता है। राष्ट्राध्यक्ष मतलब राष्ट्रपति नहीं, हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, बाई बर्थ वो अमेरिका का नेचर है, ठीक है। तो स्टेटमेंट सेकंड कट गया। जिस विदेशी को एक बार नागरिकता दे दी गई है किसी भी परिस्थिति में उसे वंचित नहीं किया जा सकता। अगर उसका व्यवहार खराब है तो बिल्कुल वंचित किया जा सकता है। तो इसमें से केवल मतलब है भारत में एक केवल एक ही नागरिकता और एक ही अधिवास, बिल्कुल एक ही नागरिकता, स्टेटमेंट फर्स्ट राइट, ओके। सत्तर देखो, निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी उदार लोकतंत्र, ध्यान से सुनना प्लीज, उदार लोकतंत्र में स्वतंत्रता की सर्वोत्तम सुरक्षा को नियत करता है। उदार लोकतंत्र में स्वतंत्रता की सर्वोत्तम सुरक्षा, स्वतंत्रता की सुरक्षा की बात हो रही है, सर्वोत्तम सुरक्षा को नियत करता है। एक प्रतिबद्ध न्यायपालिका, नो सर, प्रतिबद्ध कमिटेड ज्यूडिशरी नहीं हो सकता, कमिटेड है नहीं हो सकती है, ठीक है। शक्तियों का केंद्रीकरण, तब तो ये हो ही नहीं सकता। शक्तियों का जो सेंट्रलाइजेशन होगा तो फिर तो पावर का एक्यूमुलेशन हो जाएगा और जो सरकार है वो तो आ, मतलब एक बहुत वैसा हो सकती है, है ना। निर्वाचित सरकार जरूरी नहीं है। और इसमें से रूल जैसे शक्तियों का पृथक्करण, एक आ, जो है कुछ बुक्स हैं, जैसे कि रूसो की बुक है एक है, वहां भी सेपरेशन ऑफ पावर की बात, पावर की बात, सॉरी सेपरेशन ऑफ पावर यानी जो शक्तियों का पृथक्करण की बात करी गई है, वहीं आ, उनके साथ साथ इसमें से रूसो की और एक कांट की भी, तो वहां इस चीज को मतलब बहुत आ, अच्छे से इस चीज को दर्शाया गया है। तो जो सेपरेशन ऑफ पावर है, जो शक्तियां हैं, यही आपकी उदार लोकतंत्र में स्वतंत्रता की सर्वोत्तम व्याख्या करती है, ओके। नाइन्टी सेवन, हमने ब्रिटिश मॉडल पर आधारित संसदीय लोकतंत्र को अपनाया। हमने ब्रिटिश मॉडल पे आधारित संसदीय लोकतंत्र को अपनाया, किंतु हमारा मॉडल उस मॉडल से किस प्रकार भिन्न है? जहां तक विधि निर्माण का संबंध है, ब्रिटिश संसद सर्वोपरि अथवा संप्रभु है, किंतु भारत में जो है संसद की विधि निर्माण की शक्ति परिसीमित है, ठीक है। भारत में संसद के किसी भी अधिनियम के संशोधन की संवैधानिकता में संशोधन संबंधित मामले उच्चतम न्यायालय द्वारा संविधान पीठ को भेजे जाते हैं। जरा यहां ध्यान से सुनना।
हमने ब्रिटिश मॉडल पर आधारित संसदीय लोकतंत्र को अपनाया है, किंतु हमारा मॉडल उससे डिफरेंट है। जहां तक कि विधि निर्माण का संबंध है, ब्रिटिश संसद सर्वोपरि है, संप्रभु है, किंतु भारत में संसद की विधि का निर्माण की शक्ति परिसीमित है। ठीक है, बिल्कुल सही है। संसद में क्योंकि अगर कुछ ऐसा होता है तो जुडिशरी मतलब अंतिम इंटरप्रिटेशन करेगी। भारत में संसद के किसी भी अधिनियम के संशोधन की संवैधानिकता से संबंधित मामले उच्चतम न्यायालय द्वारा संविधान पीठ भेजे जा सकते हैं। बिल्कुल, सिर्फ भारत में ऐसा है और बाकी के बाकी जैसे कि अमेरिका में ऐसा नहीं है, लेकिन भारत में ऐसा है। स्टेटमेंट फर्स्ट और second is right, both are right, C number. अब जरा इसे समझने का प्रयास करिए। अगला, संघ सरकार के जो है संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एन गोपाल स्वामी अयंगर समिति के सुझाव दिया था कि किसी मंत्री और किसी सचिव को प्रशासनिक सुधार करने और उसे बढ़ावा देने के लिए पूर्णतः नामित किया जाना चाहिए। नहीं सर, एन गोपाल अयंगर समिति नहीं, ए, फर्स्ट एआरसी, एआरसी, ठीक है। तो statement second wrong, sorry first wrong. प्रशासनिक सुधार आयोग उन्नीस की संतुति के आधार पर वर्ष 1900, ये गवर्नेंस का सवाल है, 1970 में कार्मिक विभाग का गठन किया गया और इसे प्रधानमंत्री के प्रभार के अधीन, जी नहीं कैबिनेट सेक्रेटरी, कैबिनेट सेक्रेटरी के अधीन, तो ये भी तो मतलब फर्स्ट और दो दोनों गलत, डी नंबर, ठीक है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निजता का अधिकार है? पुट्टुस्वामी केस, पुट्टास्वामी 21 अनुच्छेद। तो आपने इन सारी चीजों को देखा। उम्मीद करता हूं यहां तक किसी भी बच्चा लोग को कोई डाउट नहीं होगा। अगर कोई डाउट होगा तो कमेंट में आप कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा, ठीक है। अगर किसी को भी थोड़ा सा भी कोई डाउट होता है, ठीक है। और जो है मैंने इकोनॉमी में जो चीज़ें बताई थी, इसमें देखो एक चीज़ और ध्यान से सुनना, ये वाला यहाँ इसमें से मैंने आपको बताया था, ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन भी करी थी, और इसमें से उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही नहीं है, तो ये तीनों सही नहीं है, इस वजह से ये डी नंबर था। ओके, तो ये सारी चीज़ें देख ली हैं आपने। तो और अगर कोई सब्जेक्ट ऐसा होगा, जैसे कि मैं ऑप्शनल हिस्ट्री भी पढ़ाता हूँ, ठीक है, तो हिस्ट्री का भी हम आपके सामने ले आएंगे जो है एक्सप्लेनेशन, डिटेल एनालिसिस, ठीक है। So thank you very much, अपना अपना ध्यान रखिएगा। करीब इसमें से पॉलिटी में 17 से 18 क्वेश्चन आए हैं इस साल, जैसे कि इकोनॉमी में आए हैं। Okay, thank you very much.